हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे मावे की गुजिया। इस त्यौहार पर आप मावे की गुजिया इस प्रकार बनाइए, बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगते हैं। चलो हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हम मावे में थोड़ा सा चावल का आटा मिलाएँगे, जिसे हम सांजा बोलते हैं। तो हमने चावल सेक लिए हैं, अब वह चावल को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। अब इन्हें हम थोड़ा सा घी में अच्छे से सेक लेंगे। जो हमने चावल का आटा लिया, एक कटोरी चावल का आटा अच्छे से घी में सेक लेंगे। इसे घी में अच्छे से लो फ्लेम पे सेक लेना है और फिर हम इसे निकाल लेंगे। अब जो हम मावा की जो भी मावे की गुजिया बना रहे हैं, उसमें शक्कर डायरेक्ट नहीं मिलाएँगे, शक्कर की चाशनी बना के मावे में मिक्स करेंगे। तो हमने जितना मावा लिया है उतनी शक्कर लेनी है। जब भी आप मावा लो तो मावा, जितना मावा ले रहे हो उतनी शक्कर लेनी है। तो शक्कर लेके हमें उसमें थोड़ा सा पानी डालना है। तो पानी लगभग शक्कर से शक्कर डूब जाए ऐसा लेके अच्छे से इसे चाशनी बना के तैयार करेंगे हम। तो लगातार ऐसे मीडियम फ्लेम पे चलाते रहेंगे। तो हमारे चाशनी में लगभग झाग आने लग गया है और भी इसे थोड़ी देर और चलाते रहेंगे। लगभग इसे चलाते रहना है। अब हम चेक करने के लिए एक कटोरी में पानी लेके जो भी चाशनी है वो डाल के देखेंगे। कभी चाशनी हाथों में, उंगलियों में नहीं चिपक रही है तो हमारी चाशनी लगभग हो गई है। तो आप देख सकते हो ज़्यादा जो भी है ये चाशनी हाथों में चिपक नहीं रही है। अब हम इसमें मावा डाल देंगे। मावा डालने के बाद इसे लगातार चलाते रहना है ताकि लम्स निकल जाए और मावे में लम्स ना रहे। इसे लगातार चलाते रहना है। इसे लगातार चलाते रहेंगे और इसके बाद जो हमने चावल का आटा सेक के रखा था वो इसमें फिर मिला देंगे। अब हम इसमें जो चावल का आटा लिया था वो हम इसमें मिला देंगे। थोड़ा थोड़ा डाल करके डालना है और अच्छे से मिक्स करना है। और अच्छे से मिला देने के बाद इसे कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए रख देंगे तो ये जो भी मावे का बैटर है अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। अब थोड़ी देर पाँच मिनट और चलाते रहेंगे। इसके बाद इसे पाँच से छः घंटे के लिए हम रख देंगे तो अच्छे से बैटर गाढ़ा हो जाएगा। अब हम गुजिया बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने मैदा लिया है। मैदे में हम घी का मोहन डाल रहे हैं। ये आप अच्छे से डालोगे तो आपकी जो भी गुजिया का ऊपर का कवर है वो अच्छा आएगा। और आटा हमें दूध से लगाना है। दूध से लगाएँगे तो हमारी गुजिया बहुत दिनों तक अच्छी ताज़ी बनी रहेगी, अच्छी टेस्टी लगेगी।
इसे अब आटे को अच्छे से हमें लगा लेना है। हम आटा लगा के तैयार कर लेना है। तो ऐसा आटा लगा के हमने तैयार कर लिया। एक कटोरी में थोड़ा सा दूध लिया है। ऐसी छोटी छोटी सी रोटियाँ हमें बेल लेना है। अब जो गुजिया का साँचे आते हैं मार्केट में, वो हमने लिया है। अब उस पर से ये रोटी रख देंगे। उसके पहले हम एक बार इस पर घी लगाएँगे। उसके बाद ये जो हमने रोटी बेली है, इसे रख लेंगे। तो आप देख सकते हो मावे का बैटर कितना अच्छे से गाढ़ा हो गया है। अभी मावे का जो भी बैटर है, हम इसमें रख के इसके किनारों पर फिर दूध लगाएँगे। इसके किनारों पे दूध लगा के अच्छे से इसे कवर करके अच्छे से चिपका देना है। अच्छे से चिपकाएँगे ताकि इसके किनारे हम जब फ्राई करेंगे ये खुलेंगे नहीं। ऐसे कैसे सारी गुजिया हम तैयार कर लेंगे। तो ऐसे एकदम पतली रोटी बेल के तैयार करनी है हमें और उसमें ऐसे मावे का बैटर भर के गुजिया बनानी है। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए हमने कढ़ाई में घी ले लिया है। आपको यदि तेल की गुजिया पसंद हो तो आप तेल में फ्राई करके रख सकते हो। हम घी में फ्राई कर रहे हैं। ऐसे हम दो दो गुजिया डाल के सारी गुजिया अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जो हमने मावे का बैटर तैयार करा, ऐसा हम तैयार करेंगे तो गुजिया बहुत ही टेस्टी लगेगी। और मावे का जो भी बैटर हमने अंदर भर के तैयार किया, वो हमेशा ऐसे ही जब भी आप बनाओगे तो ऐसा ही बना रहेगा। तो आप मावे का जो भी बैटर है शक्कर की चाशनी बना के बनाएँ। इस प्रकार हमारी सारी गुजिया हम फ्राई कर लेंगे। तो हमारी सारी गुजिया फ्राई हो गई है। अब इन्हें हम अलग एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो आपको, आप देख सकते हो हमारी सारी गुजिया तैयार हो गई है। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।